Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर दीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था ब्लड रिलेशन का पार्ट फाइव। ब्लड रिलेशन का मैंने आप लोग को पांच पार्ट पढ़ाया था। अगर आपने अभी तक वो पांचों पार्ट नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा। और आज हम अपना एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जो कि है Direction and distance, दिशा और दूरी। ठीक है, डायरेक्शन और डिस्टेंस जब भी हम पढ़ेंगे, दो दिख रहा है हमें, डायरेक्शन और डिस्टेंस। डिस्टेंस मतलब हो गई दूरी, डायरेक्शन मतलब हो गई दिशा। इसमें हम क्या पढ़ेंगे, दिशा और दूरी से रिलेटेड, रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पढ़ेंगे। ठीक है, दिशा, अब मैं अगर दिशा की बात करूँ तो कौन-कौन सी दिशाएं होती हैं, कौन-कौन से डायरेक्शन होते हैं, आप लोगों को पता होगा। ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है। ये होता है उत्तर दिशा, ये होता है पूर्व दिशा, ये होता है दक्षिण दिशा और ये होता है पश्चिम दिशा। ठीक है, इतना पता होगा आप लोग को, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ये चार रहते हैं। और हम कहीं भी खड़े रहें, कोई कहीं भी खड़े रहे, डायरेक्शन हमेशा यही रहेगी, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। ठीक है, ये आप लोगों को अगर नहीं पता होगा तो इसे ध्यान रखिएगा, डायरेक्शन हमेशा यही रहेगी। अब मैं बात करूँ नॉर्थ की, साउथ की, ईस्ट की और वेस्ट की, तो अब ये तो नॉर्थ हो गया, ये ईस्ट हो गया। अब इन दोनों के बीच में क्या रहेगा, नॉर्थ ईस्ट मतलब उत्तर पूर्व। ठीक है, ये उत्तर है, ये पूर्व है, तो ये क्या हो गया, उत्तर पूर्व। ठीक है, इन दोनों के बीच में वैसे ही क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट मतलब दक्षिण पूर्व, ये दक्षिण, ये पूर्व, तो ये क्या हो गया, दक्षिण पूर्व। ठीक है, इन दोनों के बीच में साउथ वेस्ट, ये दक्षिण, ये पश्चिम, मतलब क्या हो गया, ये दक्षिण पश्चिम। ठीक है, वैसे ही यहाँ पे क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट, ये दक-, उत्तर और ये पश्चिम। ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट, उत्तर पश्चिम। इसे आप ध्यान रखिएगा, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है, ये वेस्ट, और इन दोनों के बीच में नॉर्थ ईस्ट, इन दोनों के बीच में साउथ ईस्ट, इन दोनों के बीच में साउथ वेस्ट, इन दोनों के बीच में नॉर्थ वेस्ट। ठीक है, ये कुछ बेसिक बातें हैं और मैं आप लोग कुछ बेसिक बातें बता देती हूँ जो कि हमें क्वेश्चन सॉल्व करने में ईजी होगा। ठीक है, जिससे कि हम आसानी से क्वेश्चन हमारे सॉल्व कर पाएंगे। ये आपको दिशा का ज्ञान मिल गया, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट, और उनके बीच में जो आएगा वो रहेगा। ठीक है, अब मैंने आप लोग को सबसे पहले क्लास में ही बता दिया था लेफ़्ट और राइट। ठीक है, ये दो बातें मैंने बताई थी आपको, बायां और दायां। हमारा जो लेफ़्ट रहेगा हमें उसी के अकॉर्डिंग चलना है, हमारा जो लेफ़्ट है वही एग्जामिनर का भी लेफ़्ट रहेगा, हमारा जो राइट है वही एग्जामिनर का भी राइट रहेगा, तो हमें अपने अकॉर्डिंग चलना है। अब मैंने आप लोगों को बोला, एक कोई लड़का है, ठीक है, मान लो राम नाम का कोई लड़का है, वो गया नॉर्थ की तरफ। अब वो मुड़ता है, ये तो हो गया नॉर्थ, ये ईस्ट, ये साउथ और ये वेस्ट, ठीक है। अब मैंने बोला लड़का है वो राम, वो कहाँ गया, नॉर्थ की तरफ गया। अब वो अपने लेफ़्ट पे मुड़ता है, तो लेफ़्ट किधर होगा, लेफ़्ट हमारा लेफ़्ट किस साइड है, इस साइड, तो लेफ़्ट इधर मुड़ेगा। अब इधर में वो यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी, पर जब भी हमें यहाँ पे डिग्री नहीं दी रहेगी, ये आप लोगों को पता होगा, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। ये कितने डिग्री का एंगल बनता है यहाँ पे, कोण कितने डिग्री का बनता है, 90 डिग्री का। तो इनके बीच में कितना हो जाएगा, 45 और 45। तो जब तक का हमें डिग्री नहीं बोला रहेगा तब तक का हम कुछ भी नहीं बोल सकते, ठीक है। जब बोल दिए रहेगा 45 डिग्री तब हमें 45 लेना पड़ेगा। और जब भी ऐसा लिखा रहेगा सिर्फ क्या किया वो लेफ़्ट की साइड पे वो मुड़ता है, तो मैं क्या लूँगी, कहाँ गया वो, वेस्ट पे गया, ठीक है। मैंने बोला नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, एक राम नाम का लड़का है वो गया नॉर्थ की तरफ, मैंने बोला वो लेफ़्ट मुड़ा तो वो कहाँ जाएगा, वेस्ट पे, ठीक। एक लड़का है राम, वो कहाँ गया, नॉर्थ की तरफ, मैंने बोला वो मेरा राइट की तरफ गया, वो मतलब कहाँ गया वो, ईस्ट, ठीक है। हमारा राइट मतलब एग्जामिनर का राइट, हमारा लेफ़्ट मतलब एग्जामिनर का लेफ़्ट। मैंने कहा लेफ़्ट मुड़ा तो वो कहाँ गया, नॉर्थ से पश्चिम, और मैंने कहा वो राइट मुड़ा तो नॉर्थ से कहाँ गया वो, पूर्व, ठीक है। वैसे ही साउथ से रहेगा, मैंने कहा साउथ से गया अगर वो ईस्ट की तरफ तो क्या आ जाएगा वो, साउथ से गया वो राइट की तरफ तो क्या आ जाएगा, वेस्ट आ जाएगा। साउथ से लेफ़्ट जाएंगे हम तो ईस्ट आ जाएगा। अब ये कैसे है, यहाँ पे आप लोग को कंफ्यूजन हो सकता है, जैसे ये नॉर्थ है, ईस्ट है, साउथ और वेस्ट है, ये तो ईस्ट रहा, अब ये वेस्ट रहा, ये राइट रहा, ये लेफ़्ट रहा। अब राइट जब मैं चलूँगी तो मैं ऐसे ही चलूँगी, ये राइट रहा, नॉर्थ की तरफ इधर फेस रहेगा, ईस्ट की तरफ इधर फेस रहेगा, साउथ की तरफ इधर फेस रहेगा और वेस्ट की तरफ इधर फेस रहेगा। मैंने बोल दिया नॉर्थ की तरफ गए, अब नॉर्थ से राइट मुड़े मतलब इधर से मैं राइट जाऊंगी। अब साउथ से राइट जाना है मुझे तो साउथ मेरा फेस किधर है, इधर, इधर से राइट मेरा ऐसे हो जाएगा, ठीक, इधर से राइट मेरा ऐसे हो जाएगा, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, राइट और लेफ़्ट और फेस ध्यान रखना, नॉर्थ इधर, ईस्ट इधर, साउथ इधर और वेस्ट इधर। तो इधर से हमारा राइट क्या रहेगा, ये रहेगा, ठीक है, लेफ़्ट क्या रहेगा, ये रहेगा। आइए इतनी बात समझ में। अभी क्या करना है हमें, ये तो हो गया लेफ़्ट और राइट, लेफ़्ट और राइट पे 90 डिग्री आपको ये पता चल गया, ठीक है। और जब कुछ नहीं बोलेगा तब हम हमेशा 90 डिग्री मान के ही चलते हैं। नॉर्थ से राइट गया मतलब वो गया 90 डिग्री ईस्ट पे, ठीक है। और अगर जब कोण दिया रहेगा, एंगल दिया रहेगा हमें 45 है तो हम 45 लेंगे, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं एक दूसरे कॉन्सेप्ट की तरफ। लेफ़्ट राइट का सीख लिया आपने और डिस्टेंस सीख ली। अब बात होती है फ्रंट और बैक की, ठीक है। ये दो टर्म्स भी आपके सामने आएंगे, फ्रंट और बैक। फ्रंट बोलने से क्या समझते हैं हम, सामने, और बैक बोलने से हम क्या समझते हैं, पीछे। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ठीक है। मैंने बोला कोई गया नॉर्थ की तरफ, अब वो क्या करता है, अपने बैक पे मुड़ता है, अपने पीछे की ओर मुड़ता है, तो नॉर्थ का पीछे क्या हो जाएगा, साउथ। मैंने कहा कोई गया वेस्ट की तरफ, वो पीछे की ओर मुड़ता है, मतलब वो कहाँ गया, ईस्ट पे, ठीक है। और अगर मैंने कहा नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, कोई लड़का है जो कि गया साउथ की तरफ, अब वो मुड़ता है अपने फ्रंट पे, मतलब नॉर्थ की तरफ। और मैंने कहा ईस्ट है, वो भी गया फ्रंट की तरफ, तो वेस्ट हो गया, वेस्ट है तो फ्रंट गया तो ईस्ट हो गया, ठीक है। मतलब फ्रंट बैक का वर्ड आ गया, मतलब आपको जाना है नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट, ठीक है। फ्रंट और बैक मतलब नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट ये दिया रहेगा। फ्रंट गया तो भी एन एस आएगा, बैक गया तो भी एन एस आएगा, ठीक है। फ्रंट गया तो भी वेस्ट ईस्ट आएगा, बैक गया तो भी वेस्ट ईस्ट आ गया। नॉर्थ पे है तो साउथ आ जाएगा, साउथ पे है तो नॉर्थ आ जाएगा, वेस्ट पे है तो ईस्ट आ जाएगा, ईस्ट पे है तो वेस्ट आ जाएगा, ठीक है। इतनी बात आ गई समझ में। अब यहाँ पे एंगल की बात करूँ मैं, तो जब हम नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट जाते हैं तो यहाँ पे कितने एंगल बनता है हमारा, वन एटी, ठीक है। यहाँ पे कितना एंगल बनता है हमारा, वन एटी, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये रहा नॉर्थ से ईस्ट से वेस्ट और ये रहा हमारा नॉर्थ से साउथ का वन एटी, वन एटी, ठीक है, फ्रंट और बैक, ठीक है। तो चलिए ये तीन बातें क्लियर हो गई। अब मैं आप लोगों को कुछ बताती हूँ, जैसे कि मान लो ये एक वॉच है, यहाँ पे रहा बारह तीन छः नौ, ठीक है, ये एक वॉच है। अब मान लो कोई लड़का है जो कि कहाँ पे कहीं पे खड़ा हुआ है, मान लो यहाँ पे, वो कहाँ गया, वो गया घड़ी की दिशा में, ठीक है। मैंने बोला एक लड़का है, वो क्या कर रहा है, इतने किलोमीटर वो चल रहा है, मान लो किसकी किसकी दिशा में चल रहा है, घड़ी की दिशा में। मैंने बोल दिया क्लॉकवाइज वो चल रहा है, क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा में, एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की विपरीत दिशा में, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की विपरीत दिशा में और क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा में। घड़ी की दिशा में चल रहा है वो क्लॉकवाइज चल रहा है, मतलब ऐसे चलेगा वो। तो ये क्या रहेगा, हम जहाँ पे भी खड़े हैं हमारा फेस यहाँ पे है, ठीक है। हम जहाँ पे भी खड़े हैं हमारा फेस क्या रहेगा, उसके सीधे में ही रहेगा। हम जहाँ पे खड़े हैं वहाँ से हमें राइट जाना है। क्लॉकवाइज मतलब क्या समझा आप लोगों ने, राइट। जहाँ पे भी क्लॉकवाइज दिख गया हमें क्या लेना है, उसे राइट। जहाँ पे भी मुझे एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी के विपरीत, घड़ी ऐसे चलती है तो हमें विपरीत जाना है, घड़ी के विपरीत एंटी क्लॉकवाइज मतलब वहाँ भी हमें क्या ले लेना है, लेफ्ट, ठीक है। क्लॉकवाइज मतलब लेना है राइट और एंटी क्लॉकवाइज मतलब लेना है लेफ्ट, ठीक है। इतनी बात ध्यान रखिएगा।
तो अब मैं बताती हूँ आप लोगों को कि इसमें किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहला हमारा डायरेक्शन और डिस्टेंस बेस, मतलब वो किस दिशा में जा रहा है, कोई लड़का, कोई बंदा होगा, कोई लड़की होगी, पता नहीं हमें क्या है, किस दिशा में जा रहा है और कितनी दूरी वो तय कर रहा है, ये पूछा जाएगा पहले टाइप के क्वेश्चन में, ठीक है। वो क्लॉकवाइज जा सकता है, वो एंटी क्लॉकवाइज जा सकता है, वो लेफ्ट जा सकता है, वो राइट जा सकता है, ठीक है। इतनी बातें हमें इसमें ध्यान रखना है, ठीक है। और क्या पूछ सकता है वो, इस पर आप लोग को देगा या तो वो इतने किलोमीटर चल रहा है या तो फिर वो इतने डिग्री से मुड़ रहा है, ठीक है। कुछ भी बोल सकता है आपको, कुछ भी बोल सकता है वो आपको कितने डिग्री मुड़ रहा है या फिर कितने किलोमीटर चल रहा है, इतने इस तरीके के क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। अगला जब हम फेसिंग बेस पढ़ेंगे, फेसिंग बेस में क्या पूछा जाएगा कि वो इधर उधर गया, इस दिशा में गया, फिर इस दिशा में गया, इधर गया, फिर उधर गया, तो उसका फेस अब किस तरफ है, ठीक है। ये एक तरीके का क्वेश्चन बन सकता है, हम ये भी पढ़ेंगे। तीसरा है शैडो बेस, मतलब परछाई वाले क्वेश्चन, ठीक है। परछाई से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा इसमें। इसमें आपको सनराइज और सनसेट का, सूर्योदय और सूर्यास्त का दिया रहेगा, ठीक है। मॉर्निंग, इवनिंग, सुबह शाम ऐसा दिया रहेगा। इस टाइप के भी क्वेश्चन भी हम क्लियर करेंगे। ये एग्ज़ाम में बनते हैं एक से तीन मार्क्स तक के बनेंगे हमेशा प्री में। अगर मैं बैंकिंग की बात करूँ तो पीओ और क्लर्क दोनों में पूछे जाएंगे, ठीक है। एक से तीन मार्क्स के आते हैं, या तो वन मार्क्स का आएगा या तो थ्री मार्क्स का आएगा, ठीक है। और अगर थोड़ा बड़ा टाइप का दे देता है तो वो फाइव मार्क्स का भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, हमें इसको पढ़ना है। बहुत ईजी रहता है, सिर्फ डायरेक्शन और डिस्टेंस का ही खेल है इसमें। तो चलिए पढ़ते हैं हम हमारा पहला क्वेश्चन। क्या हिंदी और इंग्लिश दोनों पे लिखा है, आप लोग को जिस लैंग्वेज पे ईजी रहे आप उस पर देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। Shyam is facing north, Shyam का फेस किधर है, नॉर्थ की तरफ है। वो किधर देख रहा है, नॉर्थ की तरफ है। सबसे पहले मैं आप लोग को इसमें दो तरीके से सिखाऊंगी, एक पढ़ेंगे हम बेसिक से और एक मैं आप लोग को बताऊंगी अपनी ट्रिक, ठीक है। हमें एग्ज़ाम में जब भी आएगा हम किससे सॉल्व करेंगे, हमारी ट्रिक से सॉल्व करेंगे। बेसिक का जानना ज़रूरी है, इसलिए मैं आप लोग को बेसिक से भी बताऊंगी और आप लोग इसमें देखेंगे कि बेसिक में कितना टाइम लग रहा है और ट्रिक में कितना टाइम लग रहा है, हम कितना टाइम अपना ट्रिक से सेव कर सकते हैं, ठीक है। Shyam is facing north, Shyam north की तरफ फेस कर रहा है, मतलब यहाँ पे मान लो वो श्याम खड़ा हुआ है, ठीक है। नॉर्थ की तरफ गया, मैंने आप लोग को बता रखा है नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ठीक है। नॉर्थ की तरफ गया श्याम, नॉर्थ की तरफ गया, ठीक है। कितना गया, कितना दौड़ता है वो, ग्यारह किलोमीटर दौड़ा वो, ठीक है। कितना दौड़ा, ग्यारह किलोमीटर। फिर क्या करता है वो, पीछे मुड़ जाता है। ये तो नॉर्थ है, अब मैं साउथ जाऊंगी, मतलब वापस नीचे जाऊंगी, यहीं से नीचे जाऊंगी। अब मुझे यहाँ से नीचे नहीं जाना है, मुझे कहाँ से जाना है, यहाँ पर मैं पहुँच चुकी हूँ, तो यहाँ से मैं क्या करूँगी, वापस मुड़ूंगी। अब मतलब इस तरफ आऊँगी, अब मैं यहीं से इस तरफ आऊँगी, तो कैसे ले लेंगे हम, यहाँ पे श्याम खड़ा है, ये गया हमारा ग्यारह किलोमीटर, ठीक है। यहाँ से वो वापस आ रहा है कितने किलोमीटर, सात किलोमीटर। मैं मान लो सात किलोमीटर ये वहाँ से वापस आ गया, तो बचा कितना यहाँ पे, चार किलोमीटर, ठीक है। टोटल कितना है, ग्यारह, और वो वापस आ चुका है सात और चार बचा है, ठीक है। तो यहाँ पे है अभी वो, कहाँ पे है अभी वो, ये श्याम यहाँ से स्टार्टिंग किया था, वो श्याम यहाँ से स्टार्टिंग किया था, ये ग्यारह किलोमीटर गया था, ये सात हो चुका है, ठीक है। कहाँ पे वो, यहाँ पे है अभी। और क्या बोल रहा है, फिर वो क्या करता है, ईस्ट की तरफ मुड़ता है। अब ईस्ट कैसे ले लूँगी मैं, north south east west, east किधर, अब इधर जाएगा वो, ठीक है, ईस्ट इधर जाएगा, कितने किलोमीटर जाएगा वो, सात किलोमीटर, ठीक है। कितने किलोमीटर चला वो, सात किलोमीटर। फिर क्या बोल रहा है, अगेन ही टर्न्स बैक। अब यहाँ से बैक मुड़ जाएगा, मतलब किधर जाएगा वो, वापिस ऐसे ही ये इस तरफ जा रहा है। अब मैंने कहा यहाँ से वो पीछे मुड़ गया, मतलब वापस इस तरफ जाएगा वो, ईस्ट की तरफ चल रहा था, अब किधर हो जाएगा वो, वेस्ट की तरफ हो जाएगा। इतनी बातें समझ आ रही है, आई होप सो कि इतना क्लियर होगा, ठीक है। पीछे मुड़ रहा है मतलब कितना जा रहा है वो, चार किलोमीटर। ये कितना है टोटल, सात किलोमीटर है, चार किलोमीटर वो वापस आ चुका है, ठीक है। बचा कितना, तीन, और टोटल कितने थे, सात थे, ठीक है। चार चल चुका है, वो अभी यहाँ पे खड़ा है, ठीक है, चार वापस आया तो। और क्या बोल रहा है, Again he turns back and runs four kilometre, ठीक है। वो है कहाँ पे अभी, यहाँ पे है, है ना। और क्या पूछा है, देन ही स्टॉप्स। अब यहाँ पे वो क्या होता है, रुक जाता है। अब पूछ रहा है so in which direction and how far is he from the starting point. वो प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पे है और किस दिशा में है। प्रारंभिक बिंदु कहाँ है हमारा, ये रहा। यहाँ से वो किस दिशा में है, यहाँ से जब मैं देखूंगी तो ये नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट किस दिशा में, इस तरफ है, मतलब नॉर्थ और ईस्ट पे है, नॉर्थ और ईस्ट पे है, ये बीच पे दिख रहा है आप लोगों को। बट डायग्राम बना देती हूँ मैं। ये ग्यारह गया, यहाँ स्टार्टिंग पॉइंट है इसका, ये सात गया, सात से इधर गया वो सात, और चार पे वो वापस आ गया, मतलब ये चार, ठीक है। ये सात है और ये ग्यारह है। यहाँ पे खड़ा है अभी वो। अब क्या बोल रहा है, किस दिशा में है, तो किस दिशा में मैं स्टार्टिंग पॉइंट से लूँगी, मुझे स्टार्टिंग पॉइंट से पूछा है कि वो किस दिशा में है। यहाँ से अगर लूँ तो ये क्या हो गया मेरा नॉर्थ, ये क्या हो गया मेरा साउथ, ये क्या हो गया मेरा ईस्ट, ये क्या हो गया मेरा वेस्ट। अभी वो यहाँ पे है, मतलब क्या आ गया, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में है, मतलब नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। किस दिशा में है, नॉर्थ ईस्ट। अब कितने किलोमीटर है ये मुझे पता है, कितना है, ये टोटल सात था, ये टोटल सात था, ये कितना हो गया चार, तो बचा कितना ये तीन। ये टोटल ग्यारह था, ये हो गया सात, तो ये बचा कितना चार। अब यहाँ पे मैं क्या लगाऊंगी, पाइथागोरस प्रमेय। आप सभी लोग जानती होंगे क्योंकि टेंथ तक का पढ़ाया ही गया होगा पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है। पाइथागोरस से हम कैसे लगाएंगे, पाइथागोरस से कैसे लगाएंगे, या फोर है ये थ्री है, मतलब फोर का स्क्वायर मतलब सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, टोटल कितना हो गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव कितना किसका स्क्वायर होता है फाइव का, मतलब इसका आंसर क्या आ जाएगा फाइव किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा फाइव किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट। ये आंसर आया, आंसर को हम यहाँ पे लिख लेते हैं फाइव किलोमीटर नॉर्थ ईस्ट। अब मैं आप लोग को बताती हूँ हमारी आज की ट्रिक कि हम ट्रिक से कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अब ट्रिक से सॉल्व करने के लिए मैं बना लूँगी ऐसे एक diagram, north east south west, ठीक है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट हो गया। अब मैं इसको कैसे सॉल्व करूँगी, मैंने कहा Shyam is facing north, north पे है, ठीक है भाई, और कितना चला वो नॉर्थ पे ग्यारह किलोमीटर चला, तो मैं लिख ली नॉर्थ पे ग्यारह। अब वो बैक गया मतलब साउथ गया, साउथ पे कितना चला वो सेवन किलोमीटर, मैंने लिख लिया साउथ पे सेवन। अब वो चला ईस्ट पे, ईस्ट पे कितना गया वो सेवन किलोमीटर, मैंने लिख लिया सेवन किलोमीटर। अब वो चला गया बैक पे, मतलब ईस्ट का बैक कितना क्या गया वेस्ट, वेस्ट पे चला वो चार किलोमीटर, ठीक, इतना पता चल गया। अब मुझे निकालना है इसकी डिस्टेंस और डायरेक्शन, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, साउथ और वेस्ट का माइनस कर दूंगी, जो बड़ी संख्या रहेगी मुझे उसमें से छोटी संख्या माइनस कर देनी है। तो ग्यारह में से सात गया कितना बचा चार, और ये चार को अब मैं नॉर्थ पे लिखूं कि साउथ पे लिखूं, तो जो बड़ी है हम उसी तरफ लिखेंगे, बड़ी ग्यारह है तो कितना आ गया चार आ गया नॉर्थ का, ठीक है, चार आ गया नॉर्थ का। वैसे ही वेस्ट और ईस्ट में देखूं तो सात में से चार गया तो कितना आ गया तीन, और वेस्ट पे आएगा कि ईस्ट पे, ईस्ट पे क्यों आएगा क्योंकि ईस्ट क्या है बड़ा है। चार नॉर्थ आ गया, तीन ईस्ट आ गया, ठीक। अब चार और तीन से हमें क्या करना है, चार नॉर्थ तीन ईस्ट, चार और तीन से हमें पाइथागोरस लगा देना। अब यहाँ पे तो सोलह और नौ पच्चीस का पाँच आ गया, ठीक है, सोलह और नौ पच्चीस, पच्चीस किसका स्क्वायर है पाँच का। यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ फोर एन थ्री ई, ठीक है, सोलह धन नौ, सोलह कहाँ से आया, इसका स्क्वायर कर दिया, वर्ग कर दिया, तीन का वर्ग कर दिया नौ, पच्चीस। अब पच्चीस किसका वर्ग होता है पाँच का। डिस्टेंस तो मिल गई मुझे पाँच, और डायरेक्शन क्या मिली नॉर्थ और ईस्ट, ठीक है। आई होप सो कि ये ट्रिक आप लोग को पसंद आई होगी और आप लोग के लिए एग्जाम में हेल्पफुल रही होगी। मुझे क्या करना है, सिर्फ यहाँ यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। यहाँ यहाँ पे मैंने लिख लिया, ग्यारह में से सात गया कितना बचा चार, किधर आएगा नॉर्थ की तरफ, सात में से चार गया कितना बचा तीन, किधर आएगा ईस्ट की तरफ। इन दोनों से पाइथागोरस लगा के मैंने फाइव ले आया और ईस्ट और नॉर्थ आ गया, मतलब नॉर्थ ईस्ट, तो आंसर क्या हो जाएगा फाइव नॉर्थ ईस्ट। इससे हम बहुत ही कम टाइम पे थर्टी सेकेंड पे अपने क्वेश्चन एग्जाम में सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। आई होप सो कि ये ट्रिक आज की आप लोग को पसंद आई होगी। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, Amit faced in east and walked five kilometre. अब मैं क्या करूँगी, इसे अब मैं बेसिक से नहीं बनाऊँगी, इसे अब मैं डायरेक्ट कैसे बनाऊँगी, अपनी ट्रिक से बनाऊँगी, ठीक है। नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है और वेस्ट है। क्या बोल रहा है, ईस्ट की तरफ गया मतलब इधर गया, वो कितना गया, पाँच किलोमीटर गया। देन ही टर्न राइट, अब ईस्ट से राइट किधर रहेगा, मेरा फेस है इस तरफ, इसका राइट क्या हो जाएगा, मैं इधर देख रही हूँ, इधर मेरा फेस है तो राइट हो जाएगा मेरा ऐसा, ठीक है, राइट हो जाएगा मेरा ऐसे। तो राइट गया मतलब ईस्ट से राइट जाएगा तो क्या आ जाएगा इसका, साउथ पड़ेगा। तो साउथ में कितना गया वो, दस किलोमीटर गया, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, he turn right, again he turn right मतलब साउथ से अब मेरा फेस किधर आ गया, ये क्या है हमारा साउथ है। अब मैं इस तरफ नीचे की तरफ देख रही हूँ, अब यहाँ से मेरा राइट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा राइट। तो अब मैं किधर गई, वेस्ट की तरफ। वेस्ट पे कितना गई मैं, बीस किलोमीटर गई वेस्ट पे, ठीक है। और फिर क्या बोल रहा है, उसके बाद फिर वो राइट जा रहा है, कितना जा रहा है, अब वेस्ट से राइट क्या हो जाएगा मेरा, अब मैं कहाँ पे हूँ, वेस्ट पे हूँ, मैं वेस्ट पे हूँ, इधर मेरा फेस है वेस्ट की तरफ। अब इधर से मैं राइट जाऊँगी तो मेरा क्या पड़ेगा, ये नॉर्थ। तो नॉर्थ पे कितना आया, इधर से जाऊँगी तो मेरा क्या पड़ेगा, नॉर्थ। नॉर्थ पे कितना आया मेरा, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर चला मैंने नॉर्थ पे। अब क्या बोल रहा है, finally turn right and walked seven kilometre. फिर नॉर्थ से वो राइट जाएगा तो फिर क्या आ जाएगा, ईस्ट आ जाएगा। अब कितना गया, ईस्ट पे कितना गया वो, सेवन गया, ठीक। अब यहाँ पे वो रुक गया। अब इसे कैसे लूँगी मैं, पाँच है और ये सात है, मतलब टोटल ईस्ट पे कितना गया वो, सात और पाँच टोटल गया वो बारह, ठीक है। अब वैसे ही करूँगी, पच्चीस में से दस गया मेरा, कितने बचे, पाँच, और पाँच कहाँ पे बचेंगे, नॉर्थ पे बचेंगे, क्योंकि नॉर्थ बड़ा है, पच्चीस, पच्चीस बड़ा है दस से, तो नॉर्थ कहाँ, नॉर्थ पे कितना आ गया मेरा, फिफ्टीन आ गया, ठीक है। पच्चीस में से दस गया पंद्रह, वैसे ही बीस में से बारह गया आठ, और इस आठ को मैं लिखूँगी वेस्ट की तरफ क्योंकि वेस्ट बड़ा है। तो मेरा आंसर मैं कैसे निकालूंगी, मेरा आंसर मैं कैसे निकालूंगी, सबसे पहले मैं डिस्टेंस लिख लेती हूँ, नॉर्थ और वेस्ट। नॉर्थ पे फिफ्टीन आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है नॉर्थ पे, एट आ रहा है वेस्ट पे। डायरेक्शन तो निकल गई मेरी नॉर्थ और वेस्ट, ठीक है, डायरेक्शन निकल गई नॉर्थ और वेस्ट। अब इसका कैसे निकालूंगी मैं, इसका कैसे, तो चलिए देखते हैं। पंद्रह का कितना हो गया, दो सौ पच्चीस, और आठ का कितना हो गया, चौंसठ, ठीक है। फिफ्टीन का स्क्वायर होता है टू टू फाइव, एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर। अब इन दोनों को मैं ऐड कर लूँगी, फाइव और फोर नाइन, टू और सिक्स एट, और ये टू का टू। अब आप लोग बताइए मुझे टू एटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, टू एटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, टू एटी नाइन होता है सेवनटीन तक का, ठीक है। मैथ्स में आप लोग पढ़ते ही होंगे, आप लोगों को अभी जब आप कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करें तो फिफ्टी तक के स्क्वायर आप लोग को याद होंगे, इसीलिए बहुत सारी ट्रिक्स आती है, बहुत सारा ट्रिक्स है, इजी इजी ट्रिक्स है जिससे कि आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए उन ट्रिक्स को आप पढ़िएगा मैथ्स में। अभी हम Reasoning की बात कर रहे हैं। ये क्या है, सेवनटीन है, ठीक है, इसका क्या आ गया सेवनटीन, और डिस डिस्टेंस है सेवनटीन, और डायरेक्शन क्या आ गया हमारा नॉर्थ और वेस्ट। आपको ये ट्रिक कैसी लगी आप comment box में मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। बहुत अच्छी ट्रिक है, बहुत ही इजी ट्रिक है। आ गया हमारा नॉर्थ वेस्ट सेवनटीन, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। वही अगर मैं इस क्वेश्चन को ऐसे लेकर चलती, इधर गए हम नॉर्थ, फिर ईस्ट, फिर गए इधर, फिर गए इधर, फिर गए इधर, फिर गए इधर, ऐसा करते हम तो बहुत टाइम लग जाता है हमारा, और इसमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होता है जिसकी वजह से हम सॉल्व करते करते फंस जाते हैं बीच में, ठीक है। तो ये ट्रिक आई होप सो कि आप लोग को अच्छी लगी होगी। और चलिए वीडियो को हम यहाँ पे एंड अप करते हैं। कल मैं आप लोगों को बताऊंगी, इसी का एक क्वेश्चन लगा दूंगी ताकि आप लोग को और अच्छे से समझ आ जाए। इस तरीके के क्वेश्चन हम एक सॉल्व कर लेंगे। और क्या करेंगे हम, कल मैं आप लोग को डिग्री वाले पढ़ाऊँगी, डिग्री वाले क्वेश्चन करवाऊँगी और क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज वाले, ठीक है, ये हम कल पढ़ लेंगे। तो चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.